नमस्कार दोस्तों, सिविल ग्यान में आपका स्वागत है, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि जो हमारा बॉक्स कलवर्ट होता है, उसका जो वेरी में रेंफोर्समेंट है, वो किस तरीके से लगाना चाहिए, और उसका वीबेस किस तरीके से बनेगा, तो यह यह यहाँ पे जो ड्रोइंग है, वो माइनर बीच की ड्रोइंग है, आप लोग इसको बॉक्स कलवर्ट भी कंसिडर कर सकते हैं, वैसे जनरली बॉक्स कलवर्ट में जो इसक्यू वाले स्ट्रक्चर होते हैं, उनमें वेरी वाला रेंफोर्समेंट नहीं लगता है, लेकिन फि करने से पहले, अगर आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो अभी जा के सब्सक्राइब कर लिजीए, वैसे बíक्त कीुक्षन में आपके सामने alguma आपको सब्सक्राइब करना है, ओर बेल नौटिफिकेशन को दिकेशन को ढगाना है, ताकि जितने भी वीडि प्रणल्रट कीए आपको यह 90 डिग्री में है आप लोग कुण में इसको 430 ले सकते हैं लेकिन रही इसकी ज़रूरत नहीं पढ़ने वाली तरत यहां पर इसका स्पान करने कर और यह आपि का बस देता हूं यह थे इसिक पूरी यहां पर एक जैसी है यहां परिया पे इसकी हाइत मिने फिंग की हाइट है वो यहांपर मैंने 51 फिन रखेंगा यह 31 में में लेके इसको बना रहा हूं आप लोग अलग से बना सकते हैं ठीक है और यहां पे median में consider नहीं कर रहा हूं मतलब जहां पर raft है वहीं पर slab आ रही है और इधर में यह वाला हम लोग section नहीं देखेंगे हम लोग बस यह एक side वाला पूरा यहां पर जो हमारा RHS वाला है वह यहां पर इसको बनाएंगे तो यहां लोगों ने कुछ assumption रखेंगे हैं ठीक है तो यहां पर जो इसकी बारा मिटर 500 प्लस यहां पर देड़ मिटर की मिडियन है तो यहां पर पूरा 14 मिटर हो जाता है तो 14 मिटर के हम लोगों राख्ट लेनी है और इसका skew में निकालना है हम लोगों को ठीक है अब चलिए शुरू करते हैं तो अब यहां पर आप लोग देखी एक तो यह हो गया आप इसका प्लान देखते हैं प्लान देख की चीज़ा हम लोग बात में देखेंगे क्योंकि यह वीडियो बहुत ही लंबा होगा इसलिए मैं इसको पार्ट में बना रहा हूं और आप लोग इसके सारे पार्ट जरूर देखियेगा यह भी पार्ट वन है ठीक है तो इस पार्ट वन को हम लोग अभी चालू करते हैं इसके reinforcement लिए प्रिके से और बिक्षी तर इसका पर लोग देखेंगे तो यह एपे प्लान इसका प्लान कुछ इस तरीके से दिया हुआ ठीक है और इसका हम लोग वो सेक्षें जो है यहां पर दिया हुआ है ठीक है तो आप लोग शुरू करते हैं आप बारमांक No. तो आप लोग देखेंगे यहां पर यहां पर इसकी हाइट क्या हो रही है यह पॉइंट 3 भी हो रही है तो इसकी वेंट है इसकी एल की लेंफ हो म लोग निकलते है यहाँ दिया भी हुआ इसको पॉइंट 3 करते हैं तो आता है 930 mm प्लस 75-1 bunları यहाँ पर है यहां पर यहां पर यह दिया हुआ है उसकी ढावा इसकी लेंफ यह भी खौत में रहों मतलब उसकी लेंफ किया निकलने वाली है वह हम लोगों को देखना है तो बोटम की लेंद कैसे निकलेगी तो यहां पर हम लोगों ने देखा था अभी कि जो हमारा 670 mm का लेंद था उसके लावा 400 mm की वाल प्लस 400 mm की वाल साथ 560 और इसमें से हम लोगों को 150 mm कवर मतलब 75-75 mm दोनों त्रप से कवर मैनस करना है तो आता है साथ 12カ decree а thयाता है streight portion में ठीक हमारा जो reinforcement है इसमें reinforcement किस तरीके से बन रहा यह देखी और यहां पर enough बोटम में वह है 7.410 mm यहाँ पर इसकी लेंद निकल के आ रही है तो यह वाला पार्ट तो एक हम लोग निकाल लिया अब उसके बाद में कौन सा बार रता है वह हम लोग देखते हैं तो इसके बाद में जो बाहर चालू होता है वह होता है 1a ओने यहाँ पर क्या दिया हुआया कुछ इस तरीका से मतलब यह एक नमबर waren बार का ही पार आपको इधर सैक्शन में नहीं दिखेगा है यहाँ पर चले देखेंगे तो आपको नहीं दिख़रा होगा आप लोग यहांपर चल abilities अधिक बार तो यहाँ पर पे यहाँ दिखाए यह इसकी स्क्यू में लेंध हम लोगों को निकालनी पड़ेगी तो इधर से लेके और यहां तक यह लगा हुआ है तो यह क्या लेंध यहां पर इसक्यू में क्या लेंध बन रही है वह हम लोगों को निकालना है यहां पर और इसक्यू लेंध में हम लोगों को इसके नंबरा लिटा से डिवाइड करते हैं यहां पर तो इसकी में लेंद तो इसकी में लोगों को तो इसकी लेंद कितने निकलेगी जो हम लोगों ने साथ 410 निकाला है उसको डिवाइड़ बाइड़ करेंगे तो आठ मेटर 111 इसकी लेंद निकलाएगी इसके एल 145 ही रहेंगे और इसके नंबर जो है वह 10 10 x 20 रहेंगे ठीक है इसके नंबर कितने निकालने इसके नंबर निकालने के लिए हम को एक ड्रोइंग यहां पर ड्रो करनी पड़ेगी तो एक कुछ इस तरीके से हम लोगों ने ड्रोइंग यहां पर ड्रो कर रखी है यहां से लेके और यहां तक किती लेंद निकलेगी व पंद्रा मीटर 161 में ठीक है और यहां से यह वाली लेंथ में हम लोगों का जरी रेंफोर्समेंट है यह स्टेट वाले यह इस वाली लेंथ में लगेगा मतलब इस्टेट पॉर्शन में कुछ इस तरीके से रेंफोर्समेंट लगेगा तो इससे और इसके बीच में लगेगा तो यह लेंद कितने आने वाली हम लोगों को निकालना है तो इसके लिए हम लोगों क्या करना पड़ेगा यह ओगया 24 डिगरी का एंगल यहां पे तो यह हो गया पर्पेंडिकलर और यह हो गया बेस तो हमारे पास में बेस है लेकिन पर्पेंडिकलर हम लोगों को निकालना ह तो हम लोग अगर formula लगाए 10 theta equal to perpendicular by base ठीक है तो perpendicular हमारे पास में नहीं है तो हम लोग base into 1024 करेंगे तो हमारा answer निकल के आएगा 329 mm ठीक है तो 329 mm हम लोग को 15 meter 161 में से कम करना है तो हमारा आता है 11 162 मतलब यहां से लेके यहां तक की जो लेंत है वह बन रही है 11 मिटर 862 और इसमें हम लोग divided by 2 करें इसको तो वह निकल के आएगा यहां पर 59.31 मतलब 60 numbers यहां पर निकल के आ जाते हैं ठीक है तो इसके 60 number बार्स हो गए 1 के और 1 एक हो गए हमारे 10 numbers अब बचता है हमारा 1B वन भी कहां पर लगावा है वह देखते हैं तो वन भी देखिए ड्रोई में हम लोग देखेंगे तो यहां से जो हमारे इस्ट वाला पॉर्चन वाला जो पर एक में रीました में हैं वहों आए छोटा होगा और यहां पर वाला एल होगा तो वाल वाला जो हम लोग ने निकाला वो 1405 mm था लेकिन ये 270 कहां से आए वो हम लोग को देखना है तो यहाँ पर क्या होता है कि हम लोग जब भी L लगाते हैं जिसका हम लोग को L नहीं दिया हो रहता है तो हम लोग क्या कंसिडर करते हैं कि वो 2 third यहाँ पर इसकी length बनाता है मतलब जित्ती भी ये parts है वो equal equal parts बननी चाहिए जो यहाँ से लेकिए यहाँ तक की height है उसमें ये सारी parts जो है वो equal equal बननी चाहिए तो 1, 2, 3 part हो गए उसके 2 part हम लोग को लिखना है तो यहाँ पर 2 third part हो जाते हैं तो अब यहाँ पर 550 mm अगर हम लोग करें तो 550 में से 150 mm कम कर दिया इसको divided by 3 करते हैं उसको multiplied by 2 करते हैं मतलब 2 by 3 करते हैं तो 267 आता है यहाँ पर 266.66 तो यह बनता है 270 इसलिए मैं यहाँ पर 270 लिख दिया अब यह vary कहां तक हो रहा है यह वाला portion कैसे निकल गया आया वो हम लोग निकालते हैं अब तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा अभी हम लोगों ने देखा था कि 1800 mm तक यहाँ पर हम लोगों को length में लगाना है तो अब यहाँ पर यह vary वाला कहां तक आयेगा वो हम लोगों को देखना था तो अब यह 1800 तक तो हमारे यह वाला बाल लगाए और 1800 और 329 का जो डिफरेंस है उसको निकालते हैं मतलब 329 माइनस 1800 हम लोग निकालते हैं तो 1400 9.0 mm मतलब यहाँ से 1400 9.0 mm मतलब 1500 तक हमारे यहाँ पर 1500 प्लस 600 म मान लेते हैं क्योंकि 200 की स्पैसिंग है तो उसमें हम लोगों के हाँ पर बार्स लगने वाले है तो 1600 में लगने वाले और कितने लगने वाले हैं यहाँ पर अगर 200 की स्पैसिंग में निकालू में तो 8 प्लस 1 एक 9 Zumund बार आते हैं किसको consider करके इसको भी consider करके तो 7-410 तो हमने उल्रेड़ी ले लिया है 60 नंबर की counting में तो इससे कम वाला हम लोग को लेना है मतलब हम लोग को यहां पर 8 प्लस 1 हम लोग 9 बार लगा रहते हैं तो हम लोग 8 बार ही लगाना है तो हम लोग यहाँ पर 8 बार लिख देते हैं और 2 यहाँ पर दोनों faces पर क्योंकि इसके numbers हैं दोनों faces में 1 भी बार अवलेबल है मतलब जो raft के यह वाला portion भी जो हम लोग जो यह वाला जो age है उस पर जो आ लावा अब यहाँ पर इसकी length क्या निकल के आती है तो इसकी length क्या होगी एक तो 7.410 से हम लोग को कितना कम करना है वो निकलना है कि अब 24 डिगरी एंगल है तो एक बार पर कितना variation होगा वो हम लोग को निकलना है तो हम यहाँ पर एक simple सी चीज देखते हैं माली जी कि हमार बार है straight वाला और उसके आगे हमारा vary vary वाला बार यहाँ पर चालू हो रहा है first वाला और यह है spacing यहाँ पर 200 की और क्योंकि 24 डिगरी का एंगल यहाँ पर बना रहा है तो 200 की spacing पर यह वाली height कितनी vary होगी मतलब यह वाला reinforcement कितना छोटा हो गया जो अगर हम लोग यह वाली height कितना आने वाला है वो निकल जाएगा ठीके तो अब यहाँ पर 200 अब यहाँ पर यह होगया perpendicular यह होगया base अब यहाँ पर हम लोगों क्या करना है कि perpendicular divided by 10 24 करेंगे हम लोग तो यहाँ पर इसकी value निकल के आ जाएगी कि यह value क्या रही है यहाँ ठीके तो अब यहाँ पर 200 divided by 200 divided by 24 of 10 theta यह 10 theta मैंने किया तो 449.20 मतलब 449 वेरी हो रहा है तो मतलब पर बार 449 mm वेरी होता रहेगा मतलब यहां से हम लग करो 449 mm- तो आता है 6 meter 961 mm ठीक है तो 6 meter 961 mm हम आपर यहां पर आया हम लोगों लिख दिया अब यहां पर क्योंकि 8 बार है तो यहां पर 7 variation होंगे यहां पर तो इसमें से हम लोग 7 into 449 यहां पर करते हैं तो 3 meter 818 last वाले बार की cutting line आईगी तो यह कहां से लेके कहां तक वेरी करेगा यह वेरी करेगा 3 meter 818 से लेके 6 meter 961 तक यह वेरी करेगा और इसके number जो है 8 into 2 मतलब 16 numbers total इसके लगने वाले हैं यहां पर तो यह भी आपको clear हो गया होगा नहीं clear हो गया होगा तो आप वापस से इसकी practice कीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैंने क्या किया है देखिए मैंने अब यहां पर मैंने आपको 7 क्यों minus किया है मैं आपको बदाएता हूँ माली जीए कि यहां पर 8 numbers बार है 8, 1, 2, 3, 4, and 5, and 6, and 7, and 8 number अब बार है ठीक है तो जो भी 8 number अब बार है अब यह हो गया हमारा 6961 mm का जो हमारा last वाला बार है ठीक है उसमें से मैं कितना कम करना है देखिए 445 गिनते जाईए एक बार फिर दो बार फिर तीन बार फिर चार बार फिर पांच बार फिर छे बार और साथ बार मतलब हम लोगो साथ बार ही कम करना पड़ेगा क्योंकि यह 6961 तो हमारा है 818 mm यहाँ पर निकल के और आ रहा है ठीक है तो यह इस तरीके से इसका clarification मैंने आपको दे दिया और उसके number बार भी कैसे निकालना है वो भी मैंने आपको निकाल के यहाँ पर बदा दिये है ठीक है अब यहाँ पर आती है wall vertical main bar की बार ही यहाँ व्योग कि कि आ पर वाल वर्टिकल» कहां से चलू गया है तो वयलो भी मैंने चैका यहां में चैक बहुमे म्याइब यह देखिए है यहां पे एकर दिए घ्यागया मतलब कोनर से चालू हो रहा है और पर जाकर खत्ब हो रहा है। यह यहां पर जाकर खत्म होरा है मतलब person that is home by Pixies यहां पर खतम हो रहा है यह बार तो इसकी हम लोगों वापस से इसकी काउंटिंग निकाल नहीं है कि इसके नंबर्स कितने आने वाले हैं ठीक है तो अब 18 mm कम मतलब जो हमारी यहां से लेके और यहां तक जो लेंद थी मतलब जो पंदरा मीटर 168 हमारी लेंद थी उसमें से म मैं कितने कम कर लेता हूं 18 mm कम कर लेता हूं ठीक है और divided by इसको 200 करता हूं तो कितने निकलती चासट प्लस एक मतलब 67 नंबर्स यहां पर निकल के आती है क्योंकि मैंने 200 और कम नहीं किया है तो मैं इसको बढ़ा सकता हूं मतलब 66.80 पूरा नहीं भी आ रहा है तो हम यहां यहां पर 67 प्लस एक 68 नंबर्स कर देते हैं क्योंकि यहां पर 66.80 तो जो हमारी लास वाली जो हमारे अठारो से में पर जो लेंत आ रही है उसके और जो हमारे यह वाला बारे इसके जो बीच में गेब थोड़ी ज्यादा हो जाएगी इसलिए हम लोग 68 नंबर्स ले लेते ह गूए है यहां से लेके 0.3a दिया हुआ है यह हमारा है साथ मीटर 400 तो साथ मीटर 400 मुल्टिप्लाइट बाए 0.3 मैं करता हूं यहां पर तो 2220 mm यहां पर निकल के आता है यहां पर ठीक है और प्लस यहां पर 400 mm की वाल है हमारी और उसमें से हम लोगो 75 mm की और मैनस करना हो तो 2545 mm का L निकल के आता है जो कि 2545 mm का L हम लोगों ने यहां पर लिखा हुआ है अब उसकी हाइड की आएगी तो 31 mm यहां पर हाइड वेंड था हमारा प्लस 550 mm यहां पर जो राप्ट की विर्थती और 450 mm स्लेप की विर्थती तो 41 mm बनता है उसमें से मुझे 40 mm कवर उपर से मै करना है यह तीम मेंटर 950 mm जो भी हमारी कटिंग लेंड निकली वो निकल जाएगी और 68 into 2 क्योंकि दोनों वाल में लगेंगे इसलिए जो नंबर्स हम लोगों ने यहां पर निकाल लिए इसके अब उसके बाद में बारी आती है वाल वर्टिकल में बार एट आउट रेज जों मारी 2a वाली बार का लगी हुई है तो 2a वाली जो बार हम लोग लोग इच सकते हैं कि यहां पर कुछ इस तरीके से लगी हुई है यहां तक सोशोहन distributed एक One लगने वाला है तो 18 mm यहां पे इसके portion कितने हो जाएंगे चार यहां पे portion हो जाएंगे चार corner हो रहे हैं क्योंकि वाल के यहां पे इसकी length क्या हो रही है ठीक है इसकी लेंद हम लोगों को देखता है एक तो यह वाली यह कितने हो जाएगी जो आप लोग 2545 दिवाड़ेट बाइ कोस्ट 24 करेंगे तो आपके यह वाली लेंद निकल के आ जाएगी और उसके अलावा यह 3953 कहां से आती ही देखिए अब क्या होता यहाँ पे कि जो भी हम लो हो गया फिर से इन अधर में 1 गतन हो गया वह और मली जीय कि इधर में कोद्क भिंवा ट्रबस यहाँ पे लगाता है और अंब यहाँ पर इस तरीके से आप लोगको यह चुए यह वाला बाल लगाना है आपको ठीक है तो इसके साथ में आप लोगको वाल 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 ऩोड़ अला बार है वो सिफ सिफ का अला बार इसका स benz का टो अला बार है अगर आप लोग देखेंगे तो वहबी आप लोगों को जो है। और जूरे 92 kछ है उसमेंस अम लोग 32 मेंम उर तरहने में उसमेंस हम लोग 3m 9800म जाएंगे तो 3 913 contenem यहाँ इसकी लेंथ आ रही है जो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से यह दिख रही है आपको ठीक है तो यह तीन मीटर नो सो तरेपन अम यहाँ पर इसकी लेंथ आ गई ठीक है इसके नंबर्स कितने होगे 10 इंटू 4 नंबर्स होगे जो मैंने आपको बता दिये य लगता है तो यहाँ पर लोग देख लीजिए कि एक्स्टा बार किस तरीके से लगा हुआ है और कितना उसका लेंथ बन रहा है यह पहले हम・ographics किरलेड कर लेते हैं हम लोग तो यहाँ पे जो बनता है यहाँ पे देख सकते हैं आप तीन बार जो है वो एक्स्ट्रा बार है यहाँ पे जो स्लेप के टोप में लग रहा है ठीक है आप लोग यहाँ पे भी देख सकते हैं जो तीन नंबर वाला बार है वो 12 mm डायाक है वो 200 की स्पेसिंग पर यहाँ पे अब यहाँ पे इस तरीके से हम लोग इसको देखें, तो यहाँ पे 0.15 A इधर से, और 0.15 A इधर से मैनस करना है, एक की विल्यू है यहाँ पे 7.400, तो इसकी लेंद कितनी आ रही है, वो पहले देख लेते हैं, 0.15 इंटू 7.400 करते हैं, तो 1110 mm, इंटू 2 करते हैं, तो 220 mm, मत कि जो यहाँ पे किस तरीके से लगा हुआ है, वो भी हम लोग देख लेते हैं, यहाँ पे प्लान में, तो अब लोग देख सकते हैं, यहाँ पे कि यह जो बार है, यहाँ पे तीन नंबर वाला बार जो आपको दिख रहा है, इस वाले पोर्शन में, जो आपको वेरी वाले एक्स्ट्राबार दोनों तरफ ठीक है इधर में भी जहां तक पूरा आ सकता है तीन नंबर बार यह देखिए लिखा हुआ है तीन नंबर बार जहां तक आ सकता है वहां तक पूरा यहां पे इसकी जो है यहां से लेके और यहां तक आपको लगाना है इसको तीन नंबर बार क ठीक है यह देख लिए आप लोगों ने अब एक बात समझिएगा यहाँ पर जो मैं यहाँ पर बनाने वाला हूँ उसको समझने कोशिश कीजिएगा तो यहाँ पर जो हमारी इसकी लेंद निकल के आ रही है वो कितने आ रही है 4.540 म हम यहाँ पर इसकी निकल के आ रही है हमारी लेंद तो हम यहाँ पर इसको 4.540 म हम यहाँ पर लिख लेते हैं ठीक है प्लस यहाँ पर 1110 और प्लस वाल कितने होगी खेर इसको इस तरीके से न बनता है दोनों तरफ मिलाके इधर का difference और इधर का difference दोनों मिलाके इसको divided by 2 करते हैं तो एक side का कितना निकल के आता है 1435 एम एक side का यहाँ पे difference निकल के आता है 1435 एम तो 1435 एम प्लस 4540 एम कितना बनता है प्लस 4540 mm यह बनता है पांच मीटर 975 mm तो यहां पे पांच मीटर 975 mm लिख देता है ठीक है अभी इससे काम नहीं है हम लोगों क्या काम है अभी कि हम लोगों को यहां से लेके मतलब जहां तक यह बाल लगने वाला इधर में भी वहां तक इसकी कटिंग लेंद कितनी बनने व पड़ेगा पार्ड में किस तरीके से निकालना पड़ेगा वो देखिए यहां पर कि जो यहां पर हम लोग यह वाले बाल लगाते हैं आप सब को ही पता है कि हम लोग यह वाला बाल लगाते हैं उसके बीच में यहां पर जो यह दो बार होते हैं इसके बीच में यह एक बा लाइन है तो इसके यहां इस बीश तक कितले लगने वाला है ठीक है तो यह जो हम लोग ने निकाल ही निकाली थी यहां से लेकिन और यहां तक है यहां तक की इतने आ रहे हैं तो 11862 में से हम लोग पेले 400 mm कम करेंगे 400 mm इदर से और 100 mm इदर से क्योंकि इसके और इसके बीश में जो इस स्पैसिंग यह वह 100 mm किये तो 11662 बनता है डिवाइड़ बाइट 200 करते हैं तो निकल के आता है मार 59 नंबर अब बार्स तो सबसे पहले यह लिख यहां पर 59 नंबर अब बार्स निकल के आए इस तरीके से अब इसके आगे कितना जाने वाला है अब यह वाला पांस मीटर 340 है तो यह वाला लेंद कितना हो जाएगा वापस से हम लोग 10 थीटा का अपलाई करेंगे यहां पर फॉर्मला मतलब जो हम 4540 है इसको 24 आफ 10 और करते हैं तो तो हमारी लिंद मेंन के आजागी यह आजेगी 2021 मूरा यह हण तक 2021 मूद निकल के आती हैं हमारी तो यहांसे 2021 पीछे तक हम लोगों लगाना अब यहां से लिख्योर इसको फ्लेंप निखा लोग निकाल लेते तो यह 2660 mm की यहाँ पर आती है दिखिए मतलब क्या है calculation कर रहे हम लोग एक exact निकालना चाहते है कि कहां तक हमारा यह पूरा यहाँ पर complete आ जाएगा अब यह जरूरी तो नहीं है कि बिल्कुल corner ही match हो जाए और हमारा जो 4.540 का है वो लग जाए जरूरी भी नहीं है इसलिए इस के और इसकी जो gap है वो 640 mm बन रही है अब यहाँ पर इसके आगे जो reinforcement है इस एक्स्ट्रा बार से आगे जो reinforcement चलेगा वो तो यहाँ पर लगेगा पहला वाला ठीक है तो जो 640 में से हम लोग को 100 mm तो यह कम कर लिया अब बचता है 540 mm ठीक है अब हमको यहां से आगे लगान लेकिन हम लोग क्या है हमारे पास में 540 ही जगे बच रही है तो हम लोग इसको लगाना चालो करते हैं उल्टा है मैं आपको एक्जमल बता रहा हूँ देखिए 200 पर एगला बार आएगा तो कित्ती बनती है 340 तो हमारे दो बार लग गई ठीक है एक बार यहाँ पर लग ग 140 और बच गई अब इसमें हम लोग बार लगा सकते हैं क्या नहीं तीन बार लगने के बाद में हम लोग अगला बार नहीं लगा सकते हैं क्योंकि हमारे 140 इसपेसिंग ही बच रही है अब जो अगला बाल लगेगा वो वेरी बाला इससार्ट होगा लगना ठीक है तो अब य क्योंकि हम लोग को 200 की spacing पे लगाना है इसको divided by 200 करते हैं तो 2 प्लस 1 मतलब 3 बास लगने वाले हैं तो 3 बार इधर भी लगने वाले हैं और 3 बार इस सेट में भी लगने वाले हैं अब जो skew वाले बार होगा वह कितना हो जाएगा वह हमारे 9 बार लगेंगे इन 10 नंबर के बीच में 140 mm और बच रहता है लेकिन यह दो देखिए यहां से एक वाला जो हमारा यह वाला रिंफोर्समेंट यहां पर इस तरह के साल हो गया और यहां पर जो 200 की spacing पर आएगा रिंफोर्समेंट वह कुछ इस तरीके से यहां पर रहेगा जो इससे चोटा भी रहेगा और यहां पर इस तरीके से हमारी यह यहां पर जाएगी और इस एस पर यह मेश कर जाना चाहिए तो यह तो ओकर हमारी 200 की यहां से लेकिए यह थी पूरी 140 की spacing इस corner तक और अब यहां पर हम लोग को 200 पर जाना है तो हमारी 60 mm की और spacing बसती है तो यहां पर 60 mm पर हमारी height क्या vary हो रही है व मतलब जो हमारा 4540 mm था उस में से मुझे 135 mm गटाना है तो 4405 mm आ जाएगा तो यह 4405 से vary होना start होगा और अब यह कितने बास लगेंगे वो हम लोगों को देखना है यहां पर ठीक है तो वो कितने बास लगने वाले हैं वेरी वाले अब 1800 mm तक तो हमको कुछ छेड़का नही चलते हैं क्योंकि 1800 से जो पीच में लगए यह reinforcement क्योंकि यह वाले जो बार है यह पूरे वाले जो बार है उनके वीच बीच में reinforcement चलेगा टीक है तो 9 बार्स लगेंगे इस तरीके से 9 बार्स यहां पर लगते जाएंगे और मान लीजिय कि जो लास्ट वाला बार है वो 2021 तो हमारा लेंट आ रहा था जहां तक हमारा वेरी चालू हो रहा था अब लोग हम लोग यहां पर ड्रो करके हो देख लेते हैं सबसे पहले तक आप लोग अच्छे समझ में आ जाए तो यह जो हमारा एक्स्ट्रा बार यहां पर खतम हो रहा था इस्ट्रेट वाला ठीक है औ 2,021 2,021 माइनस 6,0 mm कर्तू में तो यह यहाँ पे 1 1,61אן म यहाँ पे इसकी लिंद्ध बचती है यहाँ पे 1 1,61 таких टीक है यह 1,61liamo की हमारी लिंद्ध बचती है टीक है तो यहाँ पे 1 तो यह हो गया और अब यहाँ पे इसके आगे कितने वो लगने वाले हैं तो हमारे 1800 और यहाँ पे एक बार जो हम लोग इस तरीके से लगाएंगे तो वो बार किस तरीके से लगेंगे कुछ इस तरीके से वो बार लगते हैं यह कुछ इस तरीके से ठीक है तो 1800 mm पे हमारा ये वाला बार आ रहा था तो ये किते पे रहेगा 1800-100 mm यहां पे तो 1700 mm पे ये वाला बार रहेगा तो हम लोग 1700 consider कर के चलते हैं यहां पे तो 1961-1700 mm करूँ मैं तो 261 mm यहां पे इसकी gap बस्ती है तो 261 mm मेरे कितने बार लगेंगे 200 से मैं करूँ इसको तो 1.305 मतलब यहाँ पे 2 बार्स यहाँ पे लगेंगे आप लोग चाहें अगर क्योंकि यह 1.30 बन रहा है तो आप लोग यहाँ पे 3 बार्स भी लगा सकते हैं और नहीं भी लगा तो 3 बार इसको कर सकते हैं यहाँ पे ठीक है तो यह 445 mm हो गया तो इसकी जो पीछे वाली विर्त वो कित्ती बनेगी मतलब इसमें से 449 mm में घटा देता हूं यहाँ पे तो 3.956 mm यहाँ पे बचेगी अगर इससे आप लोग एक बार नीचे भी लगाना सकते हैं तो 400 mm से में वापस घटाएंगे आप लोग तो 307 mm यहाँ पे निकल के आ जाएगी आप चाहें तो लगा भी सकते हैं आप नहीं भी चाहें तो नहीं भी लगाएं तो यह कुछ इस तरीके से ही है एक्स्ट्रा बार की यहाँ पे तीनो एक्स्ट्रा बार की हम लोगों को वेरियेशन वाला पोर्षन और यह वाला पोर्षन और यह वाला पोर्षन इन तीनों की हम लोगों ने निकाल लिए किस तरीके से आने वाली है ठीक है कुछ भी नहीं है आपको simple logic एक side से आप लोग करते जाना है आपको जिस तरीके से execution होता है उस तरीके से आपको सोचते जाना है और side पर किस तरीके से fix होगा वहाँ पर कोई problem तो नहीं आएगी उस तरीके से आपको सोचके और इसकी cutting lens निकालते चालू कर देना है ठीक है अब जो यह rafter का top main बार है वो जो हमारा bottom वाला बार तक कुछ इस तरीके से लगेगा बस इसके जो L है वो 270 में convert हो जाएंगे बाकि 410 होई रहेगी इसके numbers भी होई आएंगे 60 ठीक है वापस इसके भी numbers होई आएंगे और इसके भी numbers होई आएंगे बस यहाँ पर इसके L जो है वो छोटे हो गए 270 के तो चार वाले बार में कोई problem नहीं होनी चीए आपको अब आता है यहाँ पर 5 नंबर वाला बार वर्टिकल बार तो यह भी easy है इसके L जो है यहाँ पर बढ़ जाएंगे क्योंकि यह यहाँ पर पूरे में लगने वाला है इसलिए मतलब 15 161 में लगेगा इसको 200 से डिवाइड करता हूं में तो 75.18 मतलब 76 plus 177 नंबर यहाँ पर इसके बास निकलके आ जाते हैं तो कुछ इस तरीके से यह पूरा यहाँ पर raft और wall का मिला के complete हो गया है VBS ठीक है अब आगे का VBS हम लोग अगले पार्ट में से केंगे क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा हो गया है इसलिए अगले वाले पार्ट में हम लोग मिलेंगे वापस से और इसी VBS को आगे continue करेंगे ठीक है तो इस वाले वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में फिर मिलते हैं नमस्कार